अक्षय कुमार वर्सिस अजय देवगन हाइस्ट ग्रॉसिंग मूवी नमस्ते दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम एक नए वीडियो के साथ हाजिर है जहां हम बॉलिवूर के दो दिगजों अक्षय कुमार और अजय देवगन की 5 सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों के बारे मी बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं अक्षय कुमार की तो पांचवे नंबर पर अक्षय कुमार की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म हाउस्पूल 4 है जिसका बजट 160 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 292 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर हिट साबित हुई वही अजय देवगन की पांचवी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म सिंधन रिटर्न है जिसका बजट 90 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 220 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर सुपर हिट साबित हुई तो तीसरे नंबर पर अक्षय कुमार की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म सूर्यवंशी है जिसका बजट 160 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 294 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर सुपर हिट साबित हुई वही अजय देवगन की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म टोटल धमाल है जिसका बजट 105 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 228 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर हिट साबित हुई तो तीसरे नंबर पर अक्षय कुमार की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म टोलेट एक ट्रेन कता है जिसका बजट 70 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 314 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर सुपर हिट साबित हुई वही अजय देवगन की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म गोलमाल अगेन है जिसका बजट 90 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 310 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर ब्लोक्बस्टर साबित हुई तो दूसरे नंबर पर अक्षय कुमार की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म गोलमाल अगेन है ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म 2.0 है जिसका बजट 540 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 675 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर एवरेज साबित हुई वही अजय देवगन की पहली सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म तानाजी है जिसका बजट 125 करोड रुपए है और इसने वर्ड वाइड 362 करोड की कमाई की और यहां फिल्म बोक्स ओफिस पर ब्लॉक्बस्टर साबित हुई तो दोस्तों ये थी अक्षय कुमार और अजय देवगन की पांच सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्में अब आप हमें बताएं कौन सी फिल्म आपको सबसे ज्यादा पसंद आई अपनी राय कमेंट बाक्स में दें और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना न भोलें हम मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते